हेलो गाइस केप्टन इज बेक अगेंड विडियो आज की वीडियो में हम सीजन 16 रोयल पास रिवोर्ट के बारे में बात करेंगे और मैं आपको नेक्स्ट अपकॉमिंग इवेंट स्पींग और क्रेट की कंफर्म डेट भी बताऊंगा सबसे पहले बात करते हैं सीजन 16 रोयल पास रिवोर्ट के बारे में गाइस अभी सीजन 16 से लिटेट ज़्यादा लिक्स निकल कर नहीं आये हैं तो अभी ये बता पाना मुश्किल है कि आपको कौन सा रिवोर्ट किस आरपी पॉइंट पर मिलेगा सबसे पहले बात करते हैं आउटफिट के बारे में जो हमें सीजन 16 में देखने को मिलेगा इस वाले आउटफिट का लुक soldier या officer जैसा है और यह वाली आउटफिट हमें gold टीर पर देखने को मिलेगी अब बात करते हैं platinum टीर पर हमें एक mask देखने को मिलता है जो की outfit से मेच हो रहा है diamond टीर पर हमें SL की गन स्कीन देखने को मिलती है जिसका लुक काफी सही है गाइस वाइन होने के बाद हमें काफी सही reward easily मिल रहे हैं साहिद ऐसा करके वापिस अपना user base बढ़ना चाता है आपका इस बारे में क्या opinion ने comment करके बता है तो गाइस यह थे reward से related leaks अभी पेराशूट से related leaks निकल कर नहीं आहे हैं जैसे ही बागी leaks निकल कर आते हैं मैं आपको वीडियो बना कर बता दूँगा अब बात करते हैं royal pass reward के बारे में यहां पर हमें 1rp पर एक gun की skin देखने को मिलेगी जो की एक vector की skin है अब बात करते हैं next reward की जो की एक outfit है साहिद यह outfit हमें 50rp पर elite royal pass में देखन को मिलता है जो की 100rp के outfit का होता है और यह रही 100rp की outfit यह outfit देखने में बहुत अच्छी लग रही है और color combination भी बहुत अच्छा है गाइस मैंने आपको जो reward बता है उनकी rp rank confirm नहीं है मैंने season 15 के according आपको बताया है कौन सा reward कहां पर देखने को मिलेगा बट final तो हमें royal pass आने के बाद ही पता चलेगा इसके लावा यह कुछ skin और remote है जिनका अभी तक confirm नहीं हुआ है कि हमें season 16 में कहां पर देखने को मिलेग मतलब season 15 RP 17 November को लोग हो जाईगी और हमें Halloween mode 23 October को PUBG Mobile में देखने को मिलेगा इसकी announcement PUBG Mobile ने Instagram account पर कर दिये 20 October को हमें horseman spin और 24 October को ghost premium crate PUBG Mobile में देखने को मिलेगा इन से रिल्टेट confirm reward leaks trailer पर मैंने वीडियो अल्रेडी बनाया हुआ है 27 October को upgradeable skin से रिल्टेट spin आने वाला है जिस पर भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है और upgradeable skin से लिटेट सारी डीटिल बताई है जैसे kill effect, final form, death crate और बाकी सब ये थे October मन्त में आने वाले सारे crate और spin अब बात करते हैं November मन्त में आने आने वाले upcoming crate और spin के बारे में तो यहाँ पर हमें 1st November को in yang classic crate और 4th November को gothic gentleman spin मिलने वाला है यहाँ मैंने आपको upcoming event, crate और spin के confirm date बताई है और इनके reward और outfit leaks पर भी पहले ही वीडियो बनाया हुआ है अगर आप चैनल पर new हो तो ऐसी leaks और PUBG Mobile की upcoming events से related videos के लिए चैनल को subscribe करना ना भूलें मैं पूरा try करता हूँ आपको सारे leaks और इवेंट के बारे में सबसे पहले update दे स तो आज की वीडियो के लिए बस इतना है गाईस नेक्स वीडियो मिलते हैं कुछ नए अपडेट के साथ थैंक्स फोर वचिंग